अगर कोई इसके हमारी मांग ये नहीं मानेगा तो हम बहिष्कार करेंगे, उसको वोट नहीं देंगे।
दस साल से ठहरे हम इस मुद्दा को, इस बार अगर नहीं करा गया तो हम मतदान नहीं करेंगे, इस बार मतदान नहीं करेंगे।
पुराना नाम हमारा mohanpur ही है, ये तो मुसलमानी टाइम में बदल दिया गया, बिगड़ते बिगड़ते mohanpur का mohammadpur हो गया, तो mohanpur ही होना चाहिए, जब ही नहीं तो हम विरोध करेंगे।
और साथ में ब्याह बारात भी, आप सोचो कोई अपनी बेटी की शादी करता है, बारात आ रही है, खाना बनवा रखा है, सारे इंतजाम कर रखे हैं और बारात कहीं पंद्रह किलोमीटर दूर दूसरे गांव में घूम रही है, तो उससे काफ़ी ज़्यादा समस्याएं उत्पन्न हो जाती है।
टाइम तो आके कह जाते हैं हो जाएगा, उसके बाद उसको अलग ही छोड़ देते हैं। हर बार यही चीज़ कह रहे हैं जी अब क्या हो जाएगा, अब क्या हो जाएगा, लेकिन नहीं हुआ। अब हम बिल्कुल भी वोट नहीं करेंगे, इतने नाम नहीं बदला जाएगा।
जो नेता हमारे गांव का नाम चेंज करेगा, इसमें मदद करेगा, कार्रवाई करेगा, उसका भव्य स्वागत हम करेंगे, हमारा पूरा गांव समाज करेगा। अन्यथा पूरी तरह बायकॉट है, कोई वोट मांगने हमारे गांव में ना आए।
लोकतंत्र का महापर्व शुरू हो चुका है। 2024 के lok sabha chunav का बिगुल बज चुका है। प्रत्याशी सारे मैदान में हैं, जनता के बीच जा रहे हैं, वोट मांग रहे हैं। लेकिन gurugram का एक गांव है जिसने तय किया है कि वो इस बार लोकतंत्र के इस महापर्व में हिस्सा नहीं लेगा। कारण यह है क्योंकि इस गांव का नाम है mohammadpur. लोग कह रहे हैं कि ये गांव mohammadpur नहीं होना चाहिए, ये गांव mohanpur होना चाहिए। बाकायदा देखिए यहां पर बोर्ड लगाया गया है, गांव mohanpur, सेक्टर 36 ए, गांव mohanpur में पधारने पर आपका हार्दिक स्वागत है। ये गांव mohanpur करने की बातचीत जो है वो यहां की जनता कर रही है। लोगों का कहना है कि काफी सालों से इस मांग को लेकर वो लगातार, चाहे नेता हो, मंत्री हो, प्रशासन हो, सबको इस बात को कहते आए हैं, लेकिन किसी ने इनकी बात नहीं सुनी। जब बात नहीं सुनी तो आखिर मतदान क्यों करें, वोट क्यों दें? यही कारण है कि देखिए, mohanpur नहीं तो वोट नहीं, इन बैनर्स के साथ, इन पोस्टर्स के साथ और इन भावनाओं के साथ लोग यहां पर मौजूद हैं, कह रहे हैं ये mohammadpur नहीं है, ये mohanpur है, और जो mohanpur है इसे mohanpur के नाम से ही जाना जाना चाहिए। क्या पूरा ये विवाद है, क्या पूरा ये मामला है, हम यहां के लोगों से ही बातचीत करेंगे। ताऊ जी, एक बात बताइए, mohammadpur नहीं mohanpur, कहानी क्या है, इतिहास क्या है, क्यों मांग कर रहे हैं आप?
सबसे पहले तो मैं Navbharat Times वाले चैनल का गांव में पधारने पर स्वागत करते हैं। ये हमारे गांव का नाम mohammadpur मुस्लिम टाइम में रख दिया गया।
जबकि mohammadpur आसपास आठ सात गांव हैं। हमारी चिट्ठी भी, हमारा एड्रेस भी गलत होते हैं। तो हमने ये दस साल पुरानी हमारी मांग है ये कि हमारे गांव का नाम mohanpur किया जाए, और हमने लिख के भी दे दिया, सीएम साहब को भी दे दिया, कई मंत्रियों को भी दे दिया, लेकिन आज तक इस पर किसी ने कोई गौर नहीं की। तो हमारी ये मांग है कि हमारे गांव का नाम mohanpur रखा जाए, और ये इतनी लंबी मांग होते हुए भी आज तक नहीं हुई।
तो आपको लगता है कि अगर इस बार नाम बदला नहीं जाएगा तो आप लोग वोट नहीं देंगे, भाग नहीं लेंगे चुनाव में?
न विरोध करेंगे हम, हमारी ये मांग मान ली जाए, हम वोट देंगे।
कितने लंबे से बातचीत चल रही है, कितने लंबे से मांग चल रही है,
ये कम से कम दस साल से चल रही है, किसी ने सुध नहीं ली।
किसी ने सुध नहीं लिया अभी,
और सबसे बड़ी चीज तो एक, एक हमारे यहाँ झाड़ा लगता है एक दादी सत्ती का, बहुत दूर दूर से पब्लिक आती है यहाँ। मुसलमान का कोई गांव नहीं है हमारे यहाँ नज़दीक, घर भी नहीं है किसी का। जब भी हमारा अभी तक ये बदली नहीं हो रहा। अगर कोई इसके हमारी मांग ये नहीं मानेगा तो हम बहिष्कार करेंगे, उसको वोट नहीं देंगे।
वोट नहीं देंगे।
हाँ।
देखिए कितना पीड़ा है लोकतंत्र के महापर्व में, सबको सबकी सहभागिता कितनी जरूरी है आप समझिए। लेकिन लोग यहाँ मना कर रहे हैं कि हम इस बार वोट नहीं देंगे। कारण भाई दस साल से मांग कर रहे हैं mohammadpur नाम बदलिए, mohanpur रखिए, नाम नहीं बदला जा रहा है। ऐसा क्या कारण है? कितनी आबादी होगी यहाँ की ताऊ जी, और क्या लगता है आपको क्यों आपकी बात नहीं सुनी जा रही है?
यहाँ पर आबादी है कम से कम पचास हजार की, और ये बात सुनी जाए कि दस साल से ठहरे हम इस मुद्दा को, इस बार अगर नहीं करा गया तो हम मतदान नहीं करेंगे, इस बार मतदान नहीं करेंगे, तय कर लिया हमने।
मतदान नहीं करेंगे, इस बार तय कर लिया आप।
हमारा गांव का नाम जो लिख रहा क्या बोर्ड में वही रखा जाए, mohanpur, तो ही वोट देंगे, नहीं तो नहीं देंगे।
अच्छा ताऊ जी, लंबे समय से जब आप लोग मांग कर रहे हैं, किनसे किनसे आप लोगों ने बातचीत की, कहां कहां आप लोग गए?
भाई मंत्री, एमएलए सब तक कह दी, और पुराना नाम हमारा mohanpur ही है, ये तो मुसलमानी टाइम में बदल दिया गया, बिगड़ते बिगड़ते mohanpur का mohammadpur हो गया। तो mohanpur ही होना चाहिए, जब ही नहीं तो हम विरोध करेंगे।
बिल्कुल, देखिए आजादी के अमृत महोत्सव को हमने मनाया है और अपनी जो पुरानी जो विरासत है उसको सहेज रहे हैं हम, अपनी पुरानी विरासत पे हम नाज कर रहे हैं। तो जब इस गांव का नाम पहले से mohanpur है तो आखिर mohammadpur होने पर इसका विवाद क्यों है, नाम क्यों नहीं बदला जा रहा है? Haryana में तो और भी नाम बदले गए हैं अलग अलग गांवों के, यहाँ पे क्यों दिक्कत आ रही है?
यहाँ कोई सुनता ही नहीं है जी। बहुत कुछ कह लिया, कई बार मंत्रियों से भी बोल दिया कि इस गांव नाम को बदल दो, ये मुसलमानी नाम है, यहाँ हिंदू रहते हैं। तो जब तक ये काम नहीं होगा जब तक हम वोट नहीं देंगे।
वोट नहीं देंगे, इसको तय कर लिया।
हाँ।
अच्छा, आप तो स्थानीय हैं, पार्षद भी हैं, आपने बात कहाँ कहाँ उठाई और दिक्कत कहाँ आ रही है बदलवाने में?
देखिए, हमने इसके विषय में सीएम विंडो से लेके एमएलए और पूर्व में कैबिनेट मंत्री है उनसे भी बात की है। हर जगह हमने पूरा प्रयास किया है।
एक बार हमने प्रयास करके एमएलए साहब से बात करके सीएम अनाउंस में भी इसके लिए प्रयास किया था कि सीएम अनाउंस में भी ये चीज़ आ जाए, लेकिन उस पर भी कोई कार्रवाई नहीं हो पाई, किसी ने कोई ध्यान दिया नहीं। हम अपनी तरफ से गांववासी और हम पदाधिकारी भी पार्षद के तौर पर भी पूरा प्रयास करके देख चुके हैं, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई इसमें आगे बढ़ती नजर नहीं आई हमें।
मतलब ये समझिए आप कि सिर्फ लीपापोती चल रही है, आश्वासन सिर्फ मिल रहा है, जमीन पे नाम बदल नहीं जा रहा है ना।
यही बात चल रही है, काफी दिन से आश्वासन दे रहे हैं कि हम ये कार्रवाई कर देंगे, लेकिन अभी तक इस पर ऊपर कोई कानूनी तौर पर कोई कार्रवाई नहीं हुई।
इस बार आप लोगों ने तय कर लिया है कि वोट नहीं देंगे जब तक नाम नहीं बदला जाएगा।
एक बात और है जी इसमें, हमारा एक दादी शक्ति है बहुत पुरानी, कितने आदमी यहाँ के नाम पे वहाँ पहुँच जाए उन अदल दूसरे का मन में, तो इसलिए जरूरी है कि ये नाम बदला जाए, हमारा mohanpur कराया जाए।
नहीं, ये सवाल वाजिब भी है कि आखिर इतनी समस्या क्यों है। अच्छा, एक mohanpur का इतिहास बताइए, नाम mohanpur जो है, mohanpur क्यों होना चाहिए?
mohanpur ये पिछला वह है जी इसका विकास, पुराना नाम। तो ये
कुछ लोग कुछ लोग बता रहे थे मुझे कि यहाँ कोई पुराने संत भी थे जिनका नाम उनके नाम पे रखने की बात की जा रही थी, बाबा मोहन करके।
हाँ, बाबा मोहन राम हो।
वो इस, इसी गांव के थे।
हाँ।
तो देखिए वो, हाँ, थोड़ा थोड़ा इतिहास बताइए क्या है, क्यों ये मांग कर रहे हैं mohanpur की, कौन थे बाबा मोहन राम?
देखिए, इससे पूर्व में पहले हमारे गांव का नाम मोहन नगर था, मोहन नगर या mohanpur. उसके बाद जब बीच में ये 800 साल का मुसलमानी पीरियड आया था, इसके दौरान कुछ ऐसी चीजें हुई, दबाव में आके इस गांव का नाम उस टाइम बदलवा दिया गया था और mohammadpur करा दिया गया। उसके बाद लगातार हम ये उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद तो खैर बीच में भी कुछ बातें ऐसी हुई है, लेकिन उस टाइम इतने पूरी तरीके से प्रॉपर तरीके से लगे नहीं कि इसको बदलवाया जाए नाम। लेकिन अब पिछले दस साल से तो पूरी तरह एकजुट होकर सब सभी गांववासी और सभी लोग इस विषय में लगे हुए हैं कि भाई कैसे इस गांव का नाम बदल के, ना तो ये गांव कभी मुसलमानों का रहा है पूर्व में भी, ये आठ सौ साल का जो पीरियड था इस दौरान भी यहाँ कभी मुसलमानों का डेरा नहीं रहा, ना ही ये मुसलमानी गांव रहा है। उसके बावजूद भी इसका नाम mohammadpur हो गया था।
बिल्कुल, ये सवाल बड़ा वाजिब है कि जब यहाँ पर दूसरे समुदाय के कोई लोग रह नहीं रहे हैं और लगातार यहाँ से लोग जब मांग कर रहे हैं कि नाम जो है वो mohanpur हो, तो आखिर नाम बदलने में दिक्कत कहाँ आ रही है? तो गौरव जी, ये कहाँ कहाँ आप लोगों ने लेटर दिया है, कहाँ कहाँ आप लोगों ने अर्जी लगाई है, क्यों अब तक कार्रवाई नहीं हो रही?
देखिए, बीच में जब ये एप्लीकेशन दी गई थी यहाँ के डीसी साहब को, तो कोरोना आ गया था 2020 में। उसके बाद से कई सारी सरकारी गतिविधियां धीरे पड़ गई थी, पर समय समय पे यहाँ पे जो भी राजनीतिक व्यक्ति आते रहे हैं, चाहे वो अपने लाभ के लिए मानिए या कैसे भी, उनका आश्वासन तो दे जाते हैं कि हम आपकी एप्लीकेशन आगे लगाएंगे और नाम बदलवाएंगे। बीच में हमारी आशा भी जगी थी, एक बाबरपुर करके गांव है पानीपत के अंदर, तो खट्टर साहब ने उस गांव का नाम बदला था और उसको नानकपुर कर दिया था। बस उसका कारण ये था कि वो गांव सिख बहुल था, तो उनकी सुनवाई हो गई। ये हमारा गुजर बहुल गांव है और हमारे क्षेत्र में आप देखोगे चाहे यादव है, चाहे राजपूत है, चाहे गुजर समाज है, बाबा मोहन राम की पूरे एनसीआर में आप देखोगे घरों के बाहर भी जय बाबा मोहन राम लिखा रहता है। तो गांव की मान्यता है कि जो हमारे श्रद्धे हैं, जिनकी हम पूजा करते हैं, अर्चना करते हैं, जिनकी मान्यता है, उनके नाम पे गांव का नाम हो जाएगा। गांव में आप युवाओं को भी देखेंगे तो सारे सनातनी है और गांव में ये मंदिर में हम खड़े हैं, इसमें हर महीने भंडारा होता है, बड़ा बड़ा चार हज़ार छः हज़ार की संख्या में श्रद्धालु आते हैं। देवी सती का मंदिर आपको बताया है, वो भटक जाते हैं लोग, कईयों के कॉल लेटर हैं बच्चों के, जॉब के लिए तैयारी कर रहे हैं और जब कॉल लेटर आता है तो लेटर किसी और गाँव में पहुंच जाता है और फिर गुम भी हो जाता है। तो बच्चों से बहुत बड़ी बड़ी अपॉर्चुनिटी भी मिस हो जाती है। और साथ में ब्याह बारात भी आप सोचो, कोई अपनी बेटी की शादी करता है, बारात आ रही है, खाना बनवा रखा है, सारे इंतजाम कर रखे हैं और बारात कहीं पंद्रह किलोमीटर दूर दूसरे गांव में घूम रही है, तो उससे काफ़ी ज़्यादा समस्याएं उत्पन्न हो जाती है। तो प्रयास तो करते रहे हैं, जो हम गृह मंत्री जी हैं उनको भी ये लेटर दे चुके हैं। ये देखिए आप, भारत सरकार में जिला उपायुक्त जी को ये लेटर लगा चुके हैं, गृह मंत्री भारत सरकार नई दिल्ली तक को भी ये लेटर लिखा जा चुका है, सीएम विंडो में जैसे पार्षद जी ने आपको बताया लगा चुके हैं, पर कहीं भी इस प्रकार की हमें आश्वासन जरूर मिले हैं, पर एक भी कदम आगे नहीं बढ़ पाया है, कार्रवाई नहीं हुई है।
कार्रवाई नहीं हुई है। बिल्कुल देखिए, कार्रवाई नहीं हुई। और इस गांव की खासियत देखिए तो यहाँ के युवाओं को भी मैं दिखाना चाहूंगा, ये शिखा रखते हैं अपने पीछे। देखिए जरा इस गांव के जो कहते हैं इस गांव की परंपरा है कि यहाँ पे जो युवा हैं वो शिखा रखने की है। और देखिए पीछे भी आपको जो लड़के हैं वो आपको दिखाई देंगे, यहाँ के नौजवान जो हैं वो यहाँ पे शिखा रखे हुए हैं। तो यहाँ पे लोग यही कह रहे हैं कि जब जब अपनी सनातन परंपरा को, जब अपनी सनातन संस्कृति को हम सहेजे हुए हैं, जब यहाँ पर किसी को विरोध नहीं है mohanpur से, तो आखिर ये नाम बदला क्यों नहीं जा रहा है? आप लोग इतने जगह पे गए, इतनी जगह बातें की, क्या दिक्कत आती है जब mohammadpur इसका नाम होता है? तो
mohammadpur जब पहले तो कह रहे थे जी mohammadpur आपका हो जाएगा, हर बार इलेक्शन के टाइम तो आके कह जाते हैं हो जाएगा, उसके बाद उसको अलग ही छोड़ देते हैं। हर बार यही चीज़ कह रहे हैं जी अब क्या हो जाएगा, अब क्या हो जाएगा, लेकिन नहीं हुआ। अब हम बिल्कुल भी वोट नहीं करेंगे, इतने नाम नहीं बदला जाएगा जी।
जब तक नाम नहीं तब तक वोट इस बार आप लोग तैयार हैं कि वोट नहीं वोट नहीं देंगे?
बिल्कुल।
दे दो, कोई बात नहीं।
बिल्कुल देखिए यहाँ पे तमाम और भी कुछ लोग हैं, इनसे बात करते हैं। आप लोगों ने इस बार तय कर लिया है कि वोट नहीं देंगे जब तक नाम नहीं बदलेंगे?
बिल्कुल जी नहीं देंगे, तय होगा जी।
तय हो गया, बिल्कुल देखिए यहाँ पे आ, कुछ युवा भी हैं। देखिए ये नौकरियों की दिक्कत जैसे आ, बताई जाती है कि कॉल लेटर आता है और कहीं और चला जाता है, दिक्कत आती है आप लोगों को जॉब लेटर वगैरह में दूसरे गांव में चला जाता है?
सब चीज़ों में दिक्कत आ रही है जी। जैसा अभी बाबा ने बताया कि बारात में जो बारात हमारी वहाँ पर जब पीछे फरवरी में एक शादी हुई थी, हमारे परिवार से एक लड़के की शादी हुई थी, जो उनकी जो बाजों की गाड़ी थी, जो बैंड बाजे जो आते हैं, वो अपने और दूसरा जो mohammadpur है यहाँ सोना में पड़ता है, वहाँ पहुँच गई थी, तो उसकी वजह से दिक्कतें होती हैं।
और एक जो हम इसका एक कारण है कि हम अपना वास्तविक नाम, अपने गांव का नाम हम करना चाहते हैं, ये हमारी भावना है सभी की, मतलब पचास हज़ार लोगों की जो संख्या है, सभी की भावना यही है कि हमारा जो वास्तविक नाम है, गांव का नाम वही रखा जाए।
अच्छा, आप तो युवा हैं, आप लोग जब शुरुआत में देखे थे तो गांव का नाम जब आप लोग जब जम, मतलब आगे बढ़े बचपन में तो mohammadpur था, अब mohanpur की बात चल रही है, कितना बदलाव आपको दिख रहा है और क्या आप लोगों को लगता है क्यों नाम बदलना चाहिए?
सर, नाम बदलने की मेन तो भैया है कि हमसे जो बड़ी जनरेशन थी, कहीं ना कहीं उनकी भी एक कोशिश थी कि गांव का नाम बदल जाए, क्योंकि कहीं ना कहीं एक गुलामी का चिन्ह जो हमारे ऊपर है, क्योंकि जैसे कि हमारे बूढ़े बड़े बुजुर्गों ने बताया कि नाम मुस्लिम काल में बदला गया था, उससे पहले हमारे गांव का नाम मोहन नगर था, तो हम उसी की उम्मीद करते हैं कि दोबारा mohanpur हो जाए, क्योंकि आसपास का माहौल देखा जाए करीबन गुड़गांव जिले से पाँच से सात mohanpur mohammadpur है जो हमारे आसपास एरिया के पड़ते हैं, जिन्हें लेते हमें काफ़ी तकलीफ होती है।
बिल्कुल, और देखिए इसी कारण से अब तो यहाँ पे आ, बैनर भी छप चुके हैं कि mohanpur नहीं तो वोट नहीं। और देखिए यहाँ वोट के बक्से को क्रॉस किया गया है, यानी कि इस बार वोट नहीं डालेंगे। आप लोग वोट देंगे इस बार?
नहीं जी, हमारा कोई प्लान नहीं है वोट देने का जब तक हमारे गांव का नाम चेंज नहीं हो जाता। जो नेता हम, मैं आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहता हूँ, जो नेता हमारे गांव का नाम चेंज करेगा, इसमें मदद करेगा, कार्रवाई करेगा, उसका भव्य स्वागत हम करेंगे, हमारा पूरा गांव समाज करेगा। अन्यथा पूरी तरह बायकॉट है, कोई वोट मांगने हमारे गांव में ना आए, हमारे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है इस चीज़ की।
देखिए, और आ, ऐलान कर दिया गया है कि भाई वोट मांगने मत आइएगा जब तक नाम ना बदला जाए, क्योंकि लोगों की भावनाएं mohanpur के साथ जुड़ी हुई हैं, इस नाम के साथ जुड़ी हुई हैं। और देखिए इसी भावना के साथ लोगों ने यहाँ बाकायदा जो है यहाँ पे बोर्ड तैयार कर दिया गया है, गांव mohanpur में आपका स्वागत है। यानी कि लोग दिल से मान चुके हैं कि ये mohammadpur नहीं है, ये mohanpur है, और बोर्ड भी तैयार किया गया है। अब यही कह रहे हैं कि जब तक नाम नहीं बदला जाएगा तब तक वोट मांगने कोई ना आए। अगर आप सच में वोट मांगने आ रहे हैं तो नाम बदलिए, जो हमारी इच्छा है, जनता के प्रतिनिधि हैं, सरकार में हैं, बात सुनिए, नाम बदलिए mohammadpur से mohanpur, किसी को इस पे आपत्ति नहीं है। और ये करने के बाद आप आइए, लोकतंत्र के महापर्व में ये तब तक शामिल नहीं होंगे जब तक इनकी मांग पूरी नहीं होती। और मांग एक ही है कि mohammadpur का नाम बदलकर mohanpur किया जाए। अब देखना होगा कि आखिर इसके ऊपर क्या एक्शन होता है। डीएम के पास चिट्ठी पहुंच चुकी है, मुख्यमंत्री के पास चिट्ठी पहुंच चुकी है, भारत सरकार में कई पदाधिकारी के पास चिट्ठी है वो पहुंच चुकी है, लेकिन अब तक कोई ठोस एक्शन इसके ऊपर नहीं हुआ है। क्या इसके बाद लोकतंत्र के इस महापर्व में ये लोग पार्टिसिपेट करेंगे, वोट देंगे, ये देखने वाली बात होगी। और mohammadpur का नाम mohanpur कब होगा, दस साल बाद क्या लोगों को जो इनकी इच्छाएं हैं उसकी प्राप्ति होगी, ये भी देखने वाली बात होगी। अंकित के साथ अभिषेक राज, Times Now Navbharat, gurugram.